एक पती पतनी के जोड़े को दो बच्चे हुए, दोनों ही बेटे, मावबाप ने इन दोनों ही बच्चों को खूब प्यार से पाला पोसा, पढ़ाया लिखाया, बढ़ा किया और इस काबिल बनाया कि यह अच्छी नौकरी कर सके, समाज में अच्छा जीवन व्यतीत कर सके, अपने बच्चों के लिए दिन रात करी मेहनत करके एक बंदले जैसा दो मंजला घर बना कर दिया ताकि दोनों बेटे शादी के बाद भी एक साथ लेकिन अलग-अलग कमरों में रह सके ताकि आगे चलकर कभी बढ़वारे का विचार ना आए और इन में लड़ाय जगरे दोनों बेटों को अच्छी नौकरिया लग गई, दोनों की ही शादी हो गई, बड़ा बेटा जो भर के पहले माले पर रहता था उसको एक बच्चा भी हुआ, पोते का मूर देखकर दादा दादी बहुत खुश हुए, सब ठीक चल रहा था लेकिन थोड़े ही दिनों खाना खिलाने के लिए भी राजी ना थे, दोनों बेटे और बहुँ ने मीटिंग की और टेक किया कि मां को खाना खिलाने की जिम्मेदारी बांक ली जाए, यानि कि 15 दिन बड़ा बेटा और 15 दिन छोटा बेटा मां के खाने की जिम्मेदारी लेगा, जिन बेटों को बिन और इसी खुशी के कारण बेटों के द्वारा दी गई रूखी सुखी भी उसे किसी पकवान से कम ना लगती। लेकिन दुर्भाग्य की बात तब हो जाती जब किसी महीने में 31 दिन आ जाते और उस एक दिन मां को भूखा ही रहना पड़ता। एक बार जब बड़े बेटे के यहां 15 दिनों तक खाना खाने के बारी चल रही थी तब बड़ा बेटा अपनी बीवी और बच्चे के साथ कही बाहर किसी फंक्शन में जा रहा था। बड़े बहु ने मां से कहा मा जी आज खाना नहीं बनाया है। हम बाहर जा रहे हैं वही खाएंगे आप अपने लिए कुछ पका लेना और खा लेना। बूरी मां ने कहा लेकिन बेटा मुझे तो गैस चलाना नहीं आता। बहु ने कहा तो फिर ऐसा कीजिये कि पास वाले मंदर में भंडारा लगता है। आप वही पर जाकर खा लीजिये तो आपको गैस चलाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। पास में ही खड़ा बेटा और पोता यह सब सुन रहे थे लेकिन कोई कुछ ना बोला। बूरी मां को भूखा ही छोड़ बेटा और बहु फंक्शन में निकल गए। मां को थोड़ा दुखतो हुआ लेकिन फिर अपने आपको यह सोचकर मना लिया। ठीकी तो है कभी कभी बहु को भी घर के काम से आराम मिलना चाहिए। और भगवान का भंडारा खाने का सौभाग्य किस्मत वालों को ही तो मिलता है। मां खुशी-खुशी मंदर में जाकर भंडारा खाई। कुछ दिन ऐसे ही बीट गए। एक दिन बड़े बेटी को छुटी थी। बेटा, बहु और उनका बच्चा अपने घर में साथ में समय बिता रहे थे। मां बाप छोटे बच्चे को पूछ रहे थी कि वह बड़ा होकर क्या बनना चाहता है और क्या करना चाहता है। चोटे बच्चे ने बड़े ही सरल भाव से मां बाप को उत्तर देते हुए कहा, वह बड़े होकर वकील बनना चाहता है। उसकी इच्छा इस घर से भी बड़ा एक घर लेने की है लेकिन वह घर मंदर के पास होना चाहिए। माव बाप ने पूछा घर के पास मंदर क्यों होना चाहिए। तब बच्चा माव बाप से कहता है घर के पास मंदर इसलिए होना चाहिए ताकि जब मैं बड़ा होकर किसी फंक्षन में बाहर जाओ तो आप दोनों को ज्यादा तक्लीफ ना हो, मंदर नजदिक रहेगा तो ज्यादा दूर जाकर भंडारा नहीं खाना पड़ेगा। मासून बच्चे का ऐसा जवाब सुनकर दोनों ही के पैरों तले से जमीन खिसक गई। उन्हें अपनी गलतियों का ऐसा सब जाकर हुआ था जो उनके पांच साल के बेटे ने पहले ही कर लिया था। दोस्तों दु के साथ कर रहे हो आगे चल कर तुम्हारे साथ वही होगा यह तहै। इसलिए हमेशा याद रखो की दूसरों के साथ वैसा ही बरताफ करो जैसा तुम चाहते हो की बाकी लोग तुम्हारे साथ करें।